हेलो एवरिवन, आज मैं आपके लिए एक स्पेशल ब्रेकफास्ट लेकर आई हूँ तो चलिए स्पेशल ब्रेकफास्ट बनाते हैं तो ये रात को मैंने पीली मतर, सूखी मतर भिगो दी थी और रात भर भिगोने के बाद मैंने धोकर कुकर में डाल ली है और दो ग्लास मैंने यहां पर पानी डाल दिया है और थोड़ा सा नमक डाल लिया है अब हम इनको उबलने के लिए रखेंगे और तीन कम से कम हम सीटी यहां पर लगाएंगे और तीन सीटी में हमारी यह मटर उबल जाएंगी और उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे तो 2-3 सीटी लगने के बाद ये आप देख सकते हैं मटर अच्छे से गल चुकी है तो अब हम यहाँ पर छलनी लेंगे और छलनी में मटर का पानी अलग कर लेंगे और जो नीचे पानी निकलेगा उसको हम सूप के रूप में पी सकते हैं काफी टेस्टी लगता है और इधर हमने एक टमाटर 2-3 हरी मिर्च और एक प्याज बारिक बारिक काट लिए हैं और अब हम स्पेशल छोले बनाने जा रहे हैं जो कि छोले कुल्चे वाले जो छोले होते हैं यह वही हमारे छोले तयार होने जा रहे हैं तो यहां पर हमें कटी हुई प्याज टमाटर और हरी मिर्च और कुछ सोखे मसाले मटर में डालने हैं और यहां पर मैंने प्याज टमाटर और हरी मिर्च डालनी हैं अब हम डालेंगे काला नमक अपने टेस्ट के हिसाब से और एक चमच लाल मेज पाउडर और आधा चमच यहां पर हम डालेंगे गरम मसाला और आधा चमच हींग और आधा चमच हम जोर पाउडर हम डालेंगे और अच्छे से करेंगे मिक्स छोले कुलचे तो आप सभी को पसंद होंगे और बच्चों को तो काफी अच्छे लगते हैं तो यह हमारे छोले कोल्चे वाले छोले तैयार हो रहे हैं, यहां पे मैंने थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल लिया है, टेस्ट को और ज़़ाधा बढ़ाने के लिए और यह हमारे चपटे छोले तैयार है. यह देखिए, मैंने सर्व कर दिये हैं छोले, तो अब हम नई तरह से यहां पर छोले कहाएंगे, कुल्चे हम यहां पर नहीं लेंगे, तो मैंने यहां पर तवे पर ब्रेड सेख लिए हैं, देशी गी में, और हम ब्रेड के साथ छोले कहाएंगे, और ये काफी healthy और tasty breakfast बच्चों का बनने जा रहा है और बच्चों को काफी ज़्यादा पसंद भी आने वाला है और इस तरह से आप बच्चों का lunch भी pack कर सकते हैं bread के साथ इस तरह के छोले बना कर और काफी जल्दी बन भी जाते हैं ये छोले तो ये यहाँ पर मैंने bread सेख ली है और अब हम चलेंगे आगे तो इस तरह से आप छोले, sauce, salad और bread सेख कर ऐसे भी खा सकते हैं और नहीं तो यहाँ पर हम bread roll बना लेंगे छोले इनके अंदर इस तरह से रख कर और bread को मोड लेंगे रोल कर लेंगे और बस ये हमारे special छोले bread roll तयार है तो बच्चों को तो चाहिए ही होती है नहीं नहीं चीज़े खाने के लिए तो इस तरह से आप बच्चों को एक पसंदीदा breakfast दे सकते हैं बना कर और लंच में भी ये छोले bread roll आप बच्चों को दे सकते हैं आप सभी से मेरी request है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और bell button आप press जरूर कर लीजिए ताकि मेरी नई नई वीडियो की notifications आपके पास पहुँच सके ठोले bread roll तयार है और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like, comment और share जरूर कीजिए थेंक यू